जब से लोगडाउन की चलती टेलीविजन पर प्रसारण किया गया है मशूर शो रामेड का तब से लगातार हर केरेक्टर चर्चा का विशे बन गया है जिहाँ दोस्तों सोशल मीडिया पर जहां एक और फिर से रामेड के हर किरदार ने धहमाल मचा कर रख दिया है आज की जनरेशन भी लगातार रामेड को पसंद कर रही है ऐसे मैं आपको बता दें कि रामेड के हर किरदार के बारे में जानना चाते हैं फैंस जिहां आखिरकार रामयन के बाद ये किर्दार क्या कर रहे हैं और किस तरीके की जिंदिगी बिता रहे हैं इसे बीच हम लेकर आए हैं अपनी खास रिपोर्ट में रामयन में एहम किर्दार निभाने वाले भरत के बारे में जिहां रामनन सागर का एतिहाशिक शो रामयन दूर्देशन पर एक बार फिर से प्रसारित किया जा रहा है वहीं साल 1987 में प्रसारित हुए शो ने अरुन कोविल को भगवान राम दीपिका चिकलिया को मासीता और सुनिल लहरी को लक्षमर के किर्दार से अमर बना दिया था भरत का किर्दार संजे जोग ने निभाया था जानकारी के लिए आपको बता दें कि जब रामयन के भरत का किर्दार निभाने वाले संजे जोग का निधन हुआ था तब उनके निधन की खबर ज्यादातर लोगों को नहीं पता चल पाई थी इसी बीच आपको ये भी बता संजे जोग का निधन हुआ था लिवर फेल होने की कारण साथी साथ आपको बताते हैं आगे की स्टिपोर्ट में संजे जोग के बारे में लेकिन संजे जोग का निधन हो गया था 27 नवंबर साल 1995 में अब हमारे वीच बुन नहीं रहे हैं लेकिन उनके किरदार के जरिये आज भी उन्हें याद किया जाता है संजे रामेंड के अलावा मराथी फिल्मों के भी पॉपुलर एक्टर रहे थे संजे एक्टर नहीं एरफोस में पाइलेट बनना चाते थे लेकिन साल 1971 में भारत पाकिस्तान युद में एक रिस्तिदार के निधन के बाद उन्हें घरवालों ने रोग दिया और इसी भी संजे जोग ने मुंबई के एलफिस्टन कॉलिज से ग्रेजिशन कंप्लीट किया इसके बाद उन्होंने फिल्म आया इस्टूडियो से एक्टिंग का कोर्स भी किया था और इसी दौरान मराथी फिल्म सापला में लीड रॉल भी निभाया था इतना ही नहीं संजे ने अपने एक इंटरव्य में बताया था कि वह मुंबई हीरो बनने के लिए नहीं आये थे वेल इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि उन्होंने गुजराती फिल्म माया बाजार में अभिमन्यो का रॉल निभाया था इस फिल्म के मेक अब में गोपाल दादा थे गोपाल दादा रामयर के भी मेकअप डिपार्टमेंट को देख रहे थे और इसी बीच गोपाल दादा ने मुझे रामनंद सागर से मिलने के लिए कहा था चुने गए थे संजेजोग वेल आपको ये भी बता दें साथी साथ संजेजोग ने इस किरदार को निभा कर इतिहास रज दिया और आज भी उन्हें भरत की रॉल के लिए याद किया जाता है वहीं एक खास बात ये भी है उनके बारे में की जिस तरीके से पहली फिल्म परदे पर खास कमाल नहीं दिखा पाई थी तो इसके बाद उन्होंने वापिस नाक को जाकर खेती करने का फैसला ले लिया और कुछ वक्त बाद वहे बापिस मुंबई लोटे तो उन्होंने मराथी फिल्म जिद में भी काम किया जिद फिल्म सुपरिट हुई थी और वहीं इसके बाद उन्होंने 28 से 30 फिल्मों में काम किया और ये सभी फिल्म में मराथी थी और इस तरीके से उन्होंने फिल्म इ कर दो कर दो कर दो